हलो दोस्तो जारखंट पिजन्स योट्यूब चैनल में आप सब का फिर से स्वागत है दोस्तो आज जैसा कि आपने थमनेल देखा होगा थमनेल देखकर के आपको पता चली गया होगा कि वीडियो किस पर है दोस्तो मेरा जो कभूतर का पेर है उसने तीन अंडा रखा है यान आज आप लोगों को दिखलाऊंगा और एक जो उसमें कभूतर का जो अंडा है उसका जो साइज है वो काफी छोटा है तो मुझे तो देख करके यह लगता है कि उसमें से बच्चा नहीं निकलेगा वो अंडा बेकार है और ऐसे भी कभूतर तीन बच्चा कभूतर को तीन पालना काफी डिफिकल्ट हो जाता है तो हम आप लोगों को वो जो अंडा है वो आप लोगों को दिखला देते हैं और वो कभूतर भी दिखला देंगे आपको जिसने तीन अंडा दिया है तो सबसे पहले हम वो कभूतर आप लोगों को दिखला देता हो तो यहाँ पर अभ अभी अभी मैंने सभी कबूतर को बाहर निकाला है और इसमें एक कबूतर ये भी है आप देख सकते हैं इसका कलर देखें और साइज देखें तो यही वो कबूतर है जिसने तीन अंड़ा दिया है तो देखें इसका साइज क्वालेटी आप देखें तो इसने तीन अंड़ा दे दिया है और वो अंड़ा भी मैं आप लोगों को दिखलाने वाला हूँ तो चलिए देखते हैं लोट के अंडर आपको वो अंड़ा भी दिखला देते हैं जो इनों ने दिया है कबूतर देखें कबूतर का साइज देखें और जो कलर है यूनिक कलर है तो इसका जो अंडया है वह मैं आप लोगों को दिखलाता हूँ तो चलते हैं लौक्ट के अंदर तो अब हम आ चुके हैं लौक्ट के अंदर और यहाँ पर हम यह जो गेट है जो कबूतर का रूम है जो खाना है उसे ओपिन करेंगे और यहाँ पर आप देखे आपको तीन अंडा दिखाई दे रहा होगा दो का साइच लगवक ठीक है हम वो भी चेक कर लेते हैं साइच यह तो ठीक लग रहा है साइच दूसरा देखते हैं दूसरा भी लगवक ठीक है लेकिन थोड़ा से यह भी देखे यह भी दूसरा का भी साइच ठीक है अब तीसरा हम चेक करते हैं तो तीसरा जो तीसरा देखे यह अंडा साइच काफी छोटा है और यह फूटा हुआ भी है तो यह तो बेकार हो चुका है और यहाँ पर दो अंडा सही है तो आप कॉमेंट करके बतलाएं इन दोनों अंडा में से बच्चा निकलेगा या नहीं निकलेगा आपको अगर नौलेज है तो आप बता सकते हैं कॉमेंट करके और इससे तो अब निकलेगा भी नहीं इसका साइज भी छोटा है और ये फूट भी चुका है तो ये तो बिकार हो चुका है तो इन दोनों में बच्चा बनेगा या नहीं बनेगा आपको बतलाना है कॉमेंट करके तो दोस्तो आज के लिए बसित नहीं अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज मेरे चैनल को सस्क्राइब करें वीडियो को लाइक करें तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई थैंक यू